हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ASHISH PRATAP RBL में। और इसमें हम लोग अभी तक विज्ञान के छः टेस्ट कर चुके थे, ये सातवां टेस्ट है। इसका यूज़ आप junior school aided bharti में कर सकते हैं, samiksha adhikari के जो पेपर्स आने वाले हैं उसमें कर सकते हैं, supertet का जो एग्ज़ाम आने वाला है वहाँ पर आपको science के क्वेश्चन मिलेंगे, और यूपी pcs का जो पेपर होने वाले हैं उसमें आप इनका यूज़ कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। कुछ धातुएँ और अधातुएँ हैं और उनका उपयोग कहाँ किया जाता है ये आपको बताना है। जैसे आयोडीन का उपयोग घावों पर, मरकरी तापमापियों में, एल्युमिनियम खाद्य पदार्थों के डिब्बा बंदी या पैकेजिंग में, क्लोरीन का जल शोधन में। तो आपको जो सही लगते हों आप इस तरह से करके मैच कर सकते हैं। हम आपको बताते हैं सही आंसर इसका क्या है। तो इसका सही आंसर है ये एक दूसरे से पहले से ही सुमेलित हैं, यानी आयोडीन का प्रयोग घावों पर किया जाता है, मरकरी का प्रयोग तापमापियों में किया जाता है, एल्युमिनियम का प्रयोग खाद्य पदार्थों के डिब्बा बंदी या पैकेजिंग में किया जाता है, और क्लोरीन का प्रयोग जो है जल शोधन में किया जाता है। आपने देखा भी होगा जल को कीटाणु रहित या शोधन शोधन करने के लिए, उसको शुद्ध करने के लिए क्लोरीन मिलाया जाता है। कुओं में क्लोरीन डाला जाता है, स्विमिंग पूल में इसी वजह से क्लोरीन डाला जाता है। तो इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जब कुएँ से पानी की बाल्टी को ऊपर खींचते हैं तो हमें महसूस होता है कि बाल्टी, ए ऑप्शन है पानी की सतह से ऊपर भारी हो गई है, पानी की सतह से ऊपर हल्की हो गई है, पानी से बाहर आकर स्थिरता खो बैठी है, या डी ऑप्शन पानी से बाहर आकर उसके द्रव्यमान में प्राप्ति हुई है या वृद्धि, यहाँ पे कह सकते हैं, यहाँ पे वृद्धि होना चाहिए, वृद्धि हो गई है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है, जब कुएँ से बाल पानी की बाल्टी को ऊपर खींचते हैं तो हमें महसूस होता है कि बाल्टी पानी की सतह से ऊपर भारी हो जाती है। ये जैसे पानी की सतह है, इसके बाहर जैसे ही आएगी वहाँ पे आपको भारी महसूस होगी। जब तक अंदर रहेगी तब तक इसका जो भार है वो आपको कम महसूस होगा। उसका कारण ये है, आर्किमिडीज के सिद्धांत के अनुसार किसी वस्तु का भार पानी के अंदर कम तथा पानी की सतह के ऊपर अधिक प्रतीत होता है। जब कोई ठोस वस्तु द्रव में डुबोई जाती है तो उसके भार में कुछ कमी प्रतीत होती है। भार में यह आभासी कमी द्रव द्वारा वस्तु पर ऊपर की ओर लगाए गए बल के कारण होती है। इस बल को उत्प्लावन बल या उत्क्षेप कहते हैं। जब पानी की बाल्टी ऊपर आ जाती है तो उत्प्लावन बल समाप्त हो जाता है और बाल्टी जो है भारी महसूस होने लगती है। अगला क्वेश्चन है, कोई साइकिल किसी सीधी सड़क पर नियत चाल से चल रही है, साइकिल के पहिए कौन-कौन सी गति को दर्शाते हैं? पहला है वृत्तीय और आवर्ती गति, दूसरा है वृत्तीय स्थानांतरित और आवर्ती गति, तीसरा है वृत्तीय और स्थानांतरित गति, और चौथा है स्थानांतरित और आवर्ती गति।
तो इसका सही आंसर है कि कोई साइकिल किसी सीधी सड़क पर नियत चाल से अगर चल रही है तो साइकिल के पहिए वृत्तीय और स्थानांतरित गति को दर्शाते हैं। कोई साइकिल किसी सीधी सड़क पर नियत चाल से चल रही है तो साइकिल के पहिए वृत्तीय और स्थानांतरित गति को दर्शाते हैं। साइकिल के पहिए का अपनी धुरी के सापेक्ष घूर्णन करना वृत्तीय गति कहलाता है। साइकिल के पहिए का अपनी धुरी के सापेक्ष जो इस तरह से घूमेगी वो है वृत्तीय गति, और सीधी सड़क पर नियत चाल से गमन करना स्थानांतरित गति कहलाता है। चौथा क्वेश्चन है, प्रत्येक क्रिया के सदैव विपरीत एक एवं समान प्रतिक्रिया भी होती है, इस कथन को क्या कहते हैं? न्यूटन का प्रथम नियम, न्यूटन का द्वितीय नियम, न्यूटन का तृतीय नियम या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ये है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, न्यूटन का तृतीय नियम। न्यूटन द्वारा दिए गए तीनों नियमों में से तृतीय नियम क्रिया प्रतिक्रिया का है, जिसके अनुसार किसी क्रिया के परिणाम के विपरीत उसकी प्रतिक्रिया होती है। न्यूटन का प्रथम नियम जड़त्व का नियम है और द्वितीय नियम संवेग संरक्षण का नियम है। पांचवा है, पृथ्वी के केंद्र पर किसी पिंड का भार शून्य होगा, अनंत होगा, ध्रुवों पर भार से थोड़ा कम होगा, विषुवत रेखा पर भार से थोड़ा कम होगा। तो इसका आंसर क्या है? पृथ्वी के केंद्र पर किसी पिंड का भार शून्य होगा। क्यों होगा? पृथ्वी के केंद्र पर जी का मान शून्य होने के कारण किसी पिंड का भार भी शून्य होता है, जबकि ध्रुवों पर जी का मान अधिकतम होने के कारण भार सर्वाधिक होता है। तो ये याद रखना, ध्रुवों पर जी का मान सबसे अधिक होता है और उसके कारण वहाँ पर किसी वस्तु का भार भी सर्वाधिक होगा, और पृथ्वी के केंद्र पर किसी पिंड का भार क्या होगा? शून्य होगा। यदि हम दरवाजे के कब्जे पर तेल लगाते हैं तो घर्षण बढ़ जाएगा, घट जाएगा, पूर्णतया समाप्त हो जाएगा या अपरिवर्तित रहेगा। तो इसका सही आंसर है, यदि हम दरवाजे के कब्जे पर तेल लगाते हैं तो घर्षण घट जाएगा। दरवाजों के कब्जों पर तेल लगाने से उसका घर्षण घट जाता है, जिससे खुलने में आसानी होती है। तेल स्नेहक का कार्य करता है। लिफ्ट में एक लड़के का आभासी भार उसके वास्तविक भार से अधिक होता है जब जब लिफ्ट जा रही हो, एक नियत वेग से नीचे की ओर, एक नियत वेग से ऊपर की ओर, एक नियत त्वरण से नीचे की ओर, एक नियत त्वरण से ऊपर की ओर। तो लिफ्ट में एक लड़के का आभासी भार उसके वास्तविक भार से अधिक कब महसूस होगा? आपने भी लिफ्ट में अगर ऊपर नीचे आप भी गए होंगे तो आपको महसूस होता होगा कि ऊपर जाने पे क्या होता है और नीचे जाने पे क्या होता है। तो इसमें जब एक नियत त्वरण से ऊपर की ओर जाएगी, एक नियत त्वरण से जब ऊपर की ओर जाएगी, तब फिर लड़के का आभासी भार उसके वास्तविक भार से अधिक होता है। जब निश्चित त्वरण से लिफ्ट ऊपर की ओर जा रही हो तब लड़के का आभासी भार उसके वास्तविक भार से अधिक होता है।
अगला है आठवां क्वेश्चन, लोहे की एक छोटी गोली पानी में डूब जाती है जबकि जहाज पानी पर तैरता रहता है। यह सिद्धांत निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक के सिद्धांत पर आधारित है? Albert Einstein, Blaise Pascal, Newton, Archimedes. तो इसको अगर आपको पता हो तो आप आंसर कर सकते हैं। लोहे की एक छोटी गोली पानी में डूब जाती है जबकि जहाज पानी पर तैरता है। यह सिद्धांत इनमें से आर्किमिडीज का सिद्धांत है। लोहे की एक छोटी गोली पानी में डूब जाती है जबकि जहाज पानी पर तैरता है। यह आर्किमिडीज के उत्प्लावन बल के सिद्धांत पर आधारित है। लोहे की गोली का भार उसके द्वारा हटाए गए जल के भार से अधिक होता है, जिससे वह जल में डूब जाती है, जबकि जहाज का ढांचा इस प्रकार बनाया जाता है कि उसके द्वारा हटाए गए जल का भार जहाज तथा उस पर लदे सामान के भार से अधिक हो जाता है, जिससे जहाज पानी में तैरने लगता है। तो जहाज का, जहाज की जो बनावट या ढांचा ही ऐसा होता है कि उसके द्वारा जो जल का भार हटा हटाया जाता है वो जहाज और उस पर लदे सामान के भार से अधिक होता है जल का भार, इस वजह से वो तैरता रहता है। जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो उसका भार बढ़ जाता है, उसका भार घट जाता है, उसके भार में कोई परिवर्तन नहीं होता, वह पूर्ण रूप से भार रहित हो जाती है। तो ये इसका आ, मतलब आ, आप देख लीजिए उत्तर क्या होगा। जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो उसका भार घट जाता है। क्यों घट जाता है? जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जा, जाता है तो उसका भार घट जाता है। ज्ञातव्य है कि चंद्रमा पर ना गुरुत्वाकर्षण बल का मान पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का एक बटे छः भाग है, इसलिए चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार कम हो जाता है, परंतु द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है। पृथ्वी पर वस्तु का भार बराबर एम जी, चंद्रमा पर वस्तु का भार बराबर M into G by six. ठीक है, तो इसका, इसकी व्याख्या देख लेते हैं। जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो उसका भार घट जाता है। ज्ञातव्य है कि चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण बल का मान पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का गुरुत्वाकर्षण का एक बटे छठवां भाग है, इसलिए चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार कम हो जाता है, परंतु द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है। पृथ्वी पर वस्तु का भार होता है एम जी और चंद्रमा पर अगर बात करें, चंद्रमा पर भार हो जाएगा एम जी बाई सिक्स, यानी M into G by six आपका चंद्रमा पर हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन।
दसवां है, हवाई जहाज़ से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है। वायुदाब में कमी के कारण, वायुदाब में वृद्धि के कारण, स्याही के आयतन में वृद्धि के कारण या अत्यधिक भार के कारण। तो इसका जो सही आंसर है, हवाई जहाज़ में यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है वायुदाब में कमी के कारण। ऊपर जो है, ऊपर जाने पर वायुदाब में कमी होती जाती है। अधिक ऊंचाई पर जाने पर दाब क्रमशः कम होता जाता है। इस कारण ऊंचाई पर पहुँचने पर बाहर के दबाव व पेन के अंदर स्याही के दबाव का साम्य भंग हो जाता है। पेन के अंदर स्याही का दाब अधिक होने के कारण यह बाहर की ओर निकल पड़ती है। निम्नलिखित में से किस ईंधन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है? हाइड्रोजन, कोयला, पेट्रोल, डीजल। तो इसका जो सही आंसर है वो है हाइड्रोजन। ए ऑप्शन आपका सही आंसर है। किसी ईंधन का ऊष्मीय मान ऊष्मा की वह मात्रा है जो उस ईंधन के एक ग्राम को वायु या ऑक्सीजन में पूर्णतः जलाने के पश्चात प्राप्त होती है। किसी भी अच्छे ईंधन का ऊष्मीय मान अधिक होना चाहिए। सभी ईंधनों में हाइड्रोजन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है, लेकिन इसका उपयोग घरेलू या औद्योगिक ईंधन के रूप में सामान्यतः नहीं किया जाता है क्योंकि इसका सुरक्षित भंडारण कठिन होता है। इसका उपयोग अंतरिक्ष यानों में तथा उच्च ताप उत्पन्न करने वाले ज्वालकों में किया जाता है। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। बारहवां है, विद्युत सेल में ऊर्जा परिवर्तन होता है। स्थितिज ऊर्जा से गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा से गतिज ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा। तो विद्युत सेल में ऊर्जा का परिवर्तन रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में होता है। विद्युत सेल में रासायनिक क्रिया होती है जिससे आवेश संचय किया जाता है, अतः यह रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने की एक युक्ति है। अगला क्वेश्चन है, अत्यधिक व्यायाम के पश्चात किस पदार्थ के संचय के कारण थकान होती है? कार्बन डाइऑक्साइड, अल्कोहल, लैक्टिक अम्ल या पानी। तो अत्यधिक व्यायाम करने के पश्चात किस पदार्थ के संचय के कारण थकान होती है? सी ऑप्शन आपका सही है, लैक्टिक अम्ल। पायरुविक अम्ल का लैक्टिक अम्ल में परिवर्तन ही थकान का प्रमुख कारण होता है। शरीर में ऊर्जा प्रदान करने हेतु यह परिवर्तन होता है, जिसमें दो एटीपी, टू एटीपी ऊर्जा निर्मुक्त होती है। यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने के लिए प्रयोग किया जाता है डायनामो, माइक्रोफोन, विद्युत मोटर या बैटरी। तो इसमें प्रयोग किया जाता है, ए ऑप्शन आपका सही है, डायनामो का। डायनामो या एसी जनरेटर यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। यह माइकल फैराडे के विद्युत में चुंबकीय प्रेरण सिद्धांत पर काम करता है। यह माइकल फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण सिद्धांत पर कार्य करता है।
अगला क्वेश्चन है, शुद्ध जल का अधिकतम घनत्व किस तापक्रम पर होता है? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, माइनस पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड, चार डिग्री सेंटीग्रेड या पंद्रह सेंटी, पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड। तो शुद्ध जल का अधिकतम घनत्व चार डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम पर होता है। शुद्ध पानी रंगहीन, गंधहीन होता है। पानी हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलने लगता है और बर्फ का द्रवणांक या एवं हिमांक जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है। डायनामो ऊर्जा परिवर्तित करता है विद्युत को यांत्रिक में, चुंबकीय को विद्युत में, यांत्रिक को विद्युत में, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अभी आप लोगों ने इसको पढ़ा ही होगा। इसका सही आंसर होगा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में ये डायनामो परिवर्तित करता है ऊर्जा को। इसका आविष्कार माइकल फैराडे ने किया था। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने का कार्य विद्युत मोटर करता है। तो अगर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने का आ जाए तो ये विद्युत मोटर करता है। ऊर्जा का, ऊर्जा संरक्षण का आशय है कि ऊर्जा का सृजन और विनाश होता है। ऊर्जा का सृजन हो सकता है, विनाश नहीं। ऊर्जा का सृजन नहीं हो सकता परंतु विनाश हो सकता है। ऊर्जा का ना तो सृजन हो सकता है ना ही विनाश हो सकता है। तो इसमें से आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत के बारे में? तो ऊर्जा संरक्षण का जो मूल सिद्धांत है वो यही है कि ऊर्जा का ना तो सृजन हो सकता है ना ही विनाश हो सकता है। The basic law of conservation of energy के अनुसार ऊर्जा का ना तो सृजन हो सकता है और ना ही विनाश हो सकता है, बल्कि इसे एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जाता है। ध्वनि का तारत्व निर्भर करता है आवृत्ति पर, तरंग दैर्ध्य पर, वेग पर, तीव्रता पर। किस पर निर्भर करता है ध्वनि का तारत्व? तो ध्वनि का तारत्व निर्भर करता है आवृत्ति, आवृत्ति पर, क्योंकि ध्वनि का तारत्व आवृत्ति के समानुपाती होता है। आवृत्ति अधिक होने पर तारत्व अधिक होता है, अर्थात ध्वनि सुरीली होती है। अगर आवृत्ति अधिक होती है तो तारत्व अधिक होगा और ध्वनि सुरीली होती है, तथा आवृत्ति कम होने पर तारत्व कम हो जाता है और ध्वनि भारी होती है। अगला क्वेश्चन है, हर्ट्स मात्रक है बल का, दाब का, आवृत्ति का, संवेग का। इनमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही है? तो हर्ट्स मात्रक है आवृत्ति का। हर्ट्स मात्रक किसका है? आवृत्ति का। इसमें और भी कुछ मात्रक आप देख सकते हैं। बल का मात्रक न्यूटन होता है, संवेग का किलोग्राम मीटर पर सेकंड और दाब का न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। तो सारे मात्रक यहाँ पे मैंने लिख दिए हैं। अगला है, एक पारसेक तारों संबंधी दूरियाँ मापने का मात्रक है, ये बराबर है कितने प्रकाश वर्ष के, लगभग ये कितने प्रकाश वर्ष के बराबर है? तो पारसेक आपको पता है दूरी मापने का यंत्र है। पारसेक प्रकाश वर्ष की भांति खगोलीय दूरियाँ मापने का पैमाना है। पारसेक का फुल फॉर्म जान लीजिए अगर ना पता हो, पैरालैक्टिक सेकंड होता है इसका फुल फॉर्म। एक पारसेक में तीन गुणे दस की घात सोलह मीटर होता है। एक प्रकाश वर्ष में नौ दशमलव छियालीस गुणे दस की घात पंद्रह मीटर होता है। तो अब इन दोनों की अगर हम तुलना कर लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि एक पारसेक बराबर तीन दशमलव दो छः दो प्रकाश वर्ष होता है, अगर एग्जैक्ट की बात करें तो। इस हिसाब से आपका जो करीबी आंसर है वो थ्री पॉइंट टू फाइव प्रकाश वर्ष है। प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है, ठीक है, दूरी मापने का मात्रक है। इसके बाद कुछ फैक्ट हैं। यूग्लीना किस संघ का प्राणी है? तो ये प्रोटोजोआ संघ का प्राणी है। जैव क्रियाओं के लिए आवश्यक ऊर्जा किससे प्राप्त की जाती है? ग्लूकोज से। रुधिर कणिकाएं तथा प्लाज्मा संयुक्त रूप से किसका निर्माण करती हैं? तो रुधिर का निर्माण करती हैं। मलेरिया रोग किस परजीवी के माध्यम से फैलता है? प्लाज्मोडियम के। स्कर्वी रोग किसकी कमी से होता है? विटामिन सी की कमी से। एन ए ओ एच क्या है? ये कास्टिक सोडा है। तो ये थे आज के science के क्वेश्चंस। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में अगले क्वेश्चंस के साथ। Thanks for watching.